डेली, वीकली और मंथली Rashifal के साथ साथ Jyotish, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिषाचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो है 13 February 2022 मंडे यानी कि सोमवार के दैनिक Rashifal के बारे में। एक सामान्य विश्लेषण होता है, आपकी गाइडेंस के लिए Rashifal दिया जाता है और आपकी सुविधा के लिए Rashifal एक दिन पहले प्रदर्शित होता है। हर राशि के साथ दिन का उपाय भी बताया जाता है। Rashifal पर चलेंगे, लेकिन एक बार उससे पहले दिन के पंचांग पर एक संक्षिप्त सी नज़र डाल लेते हैं। पंचांग की तरफ बढ़ने से पहले सभी से रिक्वेस्ट है, कमेंट बॉक्स पे ओम नमः शिवाय अवश्य लिख के जाइएगा। पंचांग इस तरह से है, तिथि रहेगी सप्तमी, नक्षत्र विशाखा, योग वृद्धि, करण बाव और वार रहेगा सोमवार और कृष्ण पक्ष चल रहा है। सूर्य महाराज सेवन टू ए एम पे उदय होकर अस्त होंगे सिक्स टेन पी एम पर। चंद्रमा तुला में रहेंगे, नक्षत्र विशाखा, सूर्य देवता मकर में रहेंगे, नक्षत्र धनिष्ठा। विशेष मुहूर्तों की बात करते हैं, ब्रह्म मुहूर्त फाइव नाइनटीन ए एम से सिक्स इलेवन ए एम, अभिजीत मुहूर्त ट्वेल्व फोर्टीन पी एम से ट्वेल्व फिफ्टी नाइन पी एम और अमृत काल फाइव फोर्टी फाइव पी एम से सेवन ट्वेंटी वन पी एम। अशुभ मुहूर्त राहु काल एट ट्वेंटी सिक्स ए एम से नाइन फोर्टी नाइन ए एम और गुलिक काल टू पी एम से थ्री ट्वेंटी थ्री पी एम। इन दोनों ही अशुभ मुहूर्तों में यदि आपको घर से निकलना है तो एक बार शिव चालीसा का पाठ करके ही घर से निकलिएगा। तो ये था पंचांग। चलेंगे Rashifal पर, शुरुआत करेंगे मेष के। मेष राशि बहुत शुभ दिन है, भाग्यपूर्ण दिन है, अपने ऊपर विश्वास बढ़ेगा, अपने इमोशंस पर कंट्रोल पा पाएंगे और बुद्धिमत्ता का बहुत अच्छा उपयोग कर पाएंगे, नए नए आइडियाज़ आएंगे। बहुत शुभतापूर्ण आपका दिन आज का दिख रहा है। आज के दिन का लाभ उठाइएगा, इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं। कुछ पर्सनल लाइफ में इश्यूज चल रहे थे उनका भी अंत हो सकता है। करियर, अपने ऊपर जो डाउट्स आ रहे थे उनको दूर कर पाएंगे, अनिश्चितता दूर होगी, नई जॉब ढूंढ रहे हैं, कुछ ना कुछ चीज़ें आगे बढ़ेंगी। बिजनेस में थोड़ा कंफर्ट जोन से निकलना पड़ेगा, एग्रीकल्चर संबंधित कार्य है, लाभ होगा। लव लाइफ के हिसाब से ओवर थिंकिंग के कारण प्रॉब्लम हो सकती है। वैवाहिक जीवन दिन तो ठीक है, लेकिन थोड़ा मन में जो बातें चल रही हैं उनको शेयर कीजिएगा लाइफ पार्टनर के साथ। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, एक ही चीज़ कहूँगा कि थोड़ा आगे बढ़ना पड़ेगा, स्टेगनेशन आता हुआ दिख रहा है। सेहत के हिसाब से चेस्ट संबंधित प्रॉब्लम तंग करेगी। सर्वाष्टक में आपका भाग्य स्थान बली है तो दिन अच्छा ही जाएगा आपके लिए। आपके लिए उपाय यह है कि आपको ओम नमः शिवाय का 108 बार जाप करना है। शुभ अंक है आपका सात, कलर है आपका येलो, भाग्य प्रतिशत अस्सी प्रतिशत। टॉरस वृषभ, दिन अच्छा है, बस एक ही चीज़ कहूँगा कि आज के दिन को एक चैलेंज की तरह लीजिएगा, क्योंकि बहुत कुछ अच्छा प्राप्त कर सकते हैं लेकिन ईजिली कुछ नहीं आएगा। तो दिन को एक चैलेंज के तरह आपने स्वीकार किया तो दिन अच्छा जाएगा। कोई भी बड़ा निर्णय लेने से बचिएगा क्योंकि वहाँ पर थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। कुछ नया सीखने के लिए बहुत अच्छा दिन है। कुछ चीज़ें डिले हो रही हैं, आज का वह दिन है कि थोड़ा सा इन्वेंटिव आप हुए, कुछ नया आपने ट्राई किया, क्रिएटिव रहे, तो वो रुकावटें भी दूर हो सकती है। जहाँ तक इन्वेस्टमेंट की बात है, मत कीजिएगा। ऐसा लग रहा है किसी से बात करने का बहुत मन है, लेकिन मन की बातें क्लियर करने के लिए, व्यक्त करने के लिए कोई व्यक्ति इस समय नहीं है। कोई ना कोई ढूंढिएगा जिससे अपने मन की बात आप कह पाएँ। जहाँ तक करियर की बात है, दिन ठीक है, थोड़ा इमोशनली आप सेंसिटिव रहेंगे, छोटी-छोटी बातें चुभ जाएंगी। बिजनेस के हिसाब से तो दिन बहुत अच्छा दिख रहा है, भाग्य का साथ मिलेगा। टूरिज्म से जुड़ा कोई कार्य है आपका लाभ होगा। लव लाइफ, कुछ स्पेशल कीजिएगा अपने पार्टनर के लिए, उनको कोई गिफ्ट दीजिएगा, कुछ सरप्राइज दीजिएगा, अच्छा लगेगा उनको भी और रिलेशनशिप में भी सकारात्मकता रहेगी। वैवाहिक जीवन, थोड़ा सा स्पेस दीजिएगा अपने लाइफ पार्टनर को। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, दिन तो अच्छा ही दिख रहा है, बस एक ही चीज़ कहूँगा कि थोड़ा सा इन्वेंटिव हो जाइए। सेहत के हिसाब से पेट के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका अष्टम भाव अत्यंत बली है तो दिन थोड़ा सा अनिश्चितता के साथ बीतेगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको महामृत्युंजय मंत्र का 27 बार जाप करना है और महादेव को किसी भी फल का भोग लगाना है। शुभ अंक है 8, कलर है ग्रीन, भाग्य प्रतिशत है 70%। जेमिनाई मिथुन, दिन ठीक है आज का, आगे बढ़ने का दिन है, कुछ इच्छाएं पूरी हो सकती हैं, इनसिक्योरिटीज़ पर काबू पा पाएंगे और कहीं ना कहीं कुछ अच्छी न्यूज़ प्राप्त होगी। अचीवमेंट का दिन है, किसी चीज़ पर प्रयासरत थे, कुछ अच्छा प्राप्त उसके संबंध में हो सकता है। इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं। आज हर चीज़ को कंट्रोल करने का प्रयास मत कीजिएगा, चीज़ों को थोड़ा सरल भी रखिएगा। जहाँ तक करियर की बात है, दिन बहुत अच्छा है, कुछ भी एनालिसिस से जुड़ा कार्य करते हैं लाभ होगा। बिजनेस के हिसाब से भी दिन अच्छा है, यही कहूँगा कि बिजनेस आपका और बहुत बढ़ सकता है, लेकिन थोड़ा लॉन्ग टर्म प्लानिंग करनी पड़ेगी। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, थोड़ा सा अपने पार्टनर को समय दीजिएगा और लड़ाई झगड़े आज अवॉइड कीजिएगा, अपनी तरफ से व्यंग्यात्मक मत होइएगा। वैवाहिक जीवन के हिसाब से दिन अच्छा ही दिख रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही। प्रेजेंट में रहिएगा, ज़्यादा पास्ट और फ्यूचर के बारे में नहीं सोचना। स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स के लिए दिन बहुत अच्छा है। अगर पार्ट टाइम जॉब ढूंढ रहे थे तो यहाँ पे भी कुछ अच्छा हो सकता है। सेहत के हिसाब से पेट के रोग और वाटर रिटेंशन, सर्वाष्टक सप्तम भाव अत्यंत बली है तो दिन ठीक ही जाएगा आपके लिए। आपके लिए उपाय यह है कि आपको शिव चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है नौ, कलर है ब्लैक, भाग्य प्रतिशत है पचहत्तर प्रतिशत। कैंसर कर्क, दिन ठीक ही है, थोड़ा सा कुछ अलग भी कीजिएगा, थोड़ा एंटरटेनमेंट अपने जीवन में आज इन्वॉल्व रखिएगा। जो आपके रोज़मर्रा की ज़िंदगी से अलग चीज़ें हैं, थोड़ा सा उन पर फोकस कीजिएगा, क्योंकि एक ठहराव सा, एक स्टेगनेशन सा आ गया है पूरे जीवन में। दिन अच्छा है, सेहत का ध्यान रखिएगा। आज थोड़ा डाउन टू अर्थ रहेगा, थोड़ा सा ईगो आपके व्यक्तित्व में झलक सकता है, जो कि कहीं ना कहीं आपके नेचर के विरुद्ध है, तो थोड़ा सा ईगो आज कम रखिएगा। आपसे एक ही चीज़ कहूँगा, जीवन में और संभावनाएं ढूंढें। आज कम बोलेंगे उतना अच्छा रहेगा। क्रिएटिविटी का उपयोग कीजिएगा, इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। इमोशनल बहुत रहेंगे, स्पेशली शाम के समय। जहाँ तक करियर की बात है, दिन अच्छा दिख रहा है। एक ही चीज़ कहूँगा कि अपने पोटेंशियल, अपने स्किल्स को उपयोग और कीजिए, बहुत आगे बढ़ सकते हैं। आज से उस पर विचार करना शुरू कर दीजिएगा। बिजनेस के हिसाब से ठीक है, अगर बच्चों से संबंधित कुछ कार्य है आपका लाभ होगा। लव लाइफ अब बहुत ज़्यादा आगे की सोच रहे हैं और यहाँ पर थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। वैवाहिक जीवन अच्छा है, विचारों में एक ओपननेस रखेंगे, ओपन विचारों से, ओपन मन से अपने लाइफ पार्टनर से बातचीत करेंगे, चीज़ें बहुत अच्छी रहेंगी। स्टूडेंट्स, बहुत सेंसिटिव दिन है आपके लिए, थोड़ा सा बच के रहें। जहाँ तक सेहत की बात है, कफ रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका छठा स्थान अत्यंत बली है, तो व्यर्थ की चिंताएं थोड़ी तंग अवश्य करेंगे। आपके लिए उपाय है, आपको ओम रुद्राय नमः मंत्र का 27 बार जाप करना है। महादेव को फल का भोग लगाना है। शुभ अंक है चार, कलर है पिंक, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। लियो सिंह, दिन आज का बहुत अच्छा दिख रहा है। आपसे एक ही चीज़ कहूँगा कि थोड़ा सा अपने कॉन्टैक्ट्स बढ़ाने की कोशिश कीजिए और अपने ऊपर और विश्वास बनाने की आज कोशिश कीजिएगा। आगे आने वाला समय थोड़ा बिजी रहने वाला है आपके लिए। ये दोनों ही चीज़ काम आएंगी। यात्रा के योग बन सकते हैं आज अचानक से। चेंजेस आ रहे हैं बहुत जीवन में, उनको एक्सेप्ट कीजिए। अच्छे ही चेंजेस आते हुए दिख रहे हैं। पैसों के संबंध में आज अचानक से कुछ अच्छा लाभ हो सकता है। नए आइडियाज़ आपको अवश्य आएंगे। जहाँ तक इन्वेस्टमेंट की बात है, थोड़ा सा यहाँ पर बचिएगा। एक थोड़ी सी चाइल्डनेस, एक चाइल्डिशनेस आपके अंदर रहेगी, जो कभी-कभी अच्छी भी लगती है, लेकिन समय के अनुसार देखिएगा कि उसका ज़्यादा प्रभाव आपके व्यक्तिगत जीवन पर ना पड़े। क्यूरियस आज बहुत रहेंगे। जहाँ तक करियर की बात है, दिन अच्छा रहेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही। आगे बढ़ने का दिन है, फोकस अच्छा रहेगा। बिजनेस, यहाँ पे तो बहुत लाभ दिख रहा है। टेक्नोलॉजी से संबंधित या केमिकल से संबंधित कुछ भी आपका कार्य है, लाभ होगा। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, पैसों की बातचीत के कारण थोड़ा मतभेद हो सकता है। वैवाहिक जीवन गुस्सा दिख रहा है दोनों ही साइड से, लड़ाई झगड़े हो सकते हैं। स्टूडेंट्स के हिसाब से एक ही चीज़ कहूँगा कि थोड़ा सा आप अपने बेसिक्स पर काम कीजिए। थोड़ा आगे जल्दी बढ़ रहे हैं, पीछे भूलते जा रहे हैं। सेहत के हिसाब से स्लीप डिसऑर्डर्स तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका पंचम भाव अत्यंत बली है, तो ठीक है, दिन अच्छा ही जाएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको ओम शंकराय नमः मंत्र का 27 बार जाप करके महादेव को खीर का भोग लगाना है। शुभ अंक है छः, कलर है आपका व्हाइट, भाग्य प्रतिशत है पचहत्तर प्रतिशत। कन्या वर्गो, थोड़ा सा इमोशनल दिन रहेगा, इस पर थोड़ा सा कंट्रोल करना है क्योंकि इमोशंस के बहाव में आज कुछ गलत भी कर सकते हैं। बहुत एक्सपेक्टेशंस कुछ लोगों से रखी हुई है, वहाँ पर भी आपको दुख ही देखने को मिलेगा आज भी।
मैं यही कहूँगा कि आज एटलीस्ट किसी से ज़्यादा एक्सपेक्ट मत कीजिएगा, एक्सपेक्टेशंस मत रखिएगा, अपना काम खुद करने की कोशिश कीजिएगा, डिपेंडेंसी मत रखिएगा। आज थोड़े सेल्फिश भी होंगे तो चलेगा। जहाँ तक इन्वेस्टमेंट की बात है, आ, नहीं आज मत कीजिएगा, अच्छा दिन नहीं है। आपके मन में इतना कुछ चल रहा है और आपको खुद ही नहीं समझ आ रहा कि वो किस तरह से चीज़ों को बाहर निकालें, किस तरह से चीज़ों को व्यक्त करें। जहाँ तक करियर की बात है, दिन अच्छा है, कॉरपोरेट सेक्टर में काम करते हैं लाभ होगा। बिजनेस के हिसाब से भी दिन अच्छा ही दिख रहा है। एजुकेशन सेक्टर में काम करते हैं लाभ होगा, या बिजनेस आपका एजुकेशन से संबंधित है। लव लाइफ, थोड़ा सा अपने ऊपर विश्वास बढ़ाइए और हर चीज़ का जिम्मेदार अपने आप को ठहराना बंद कीजिए। वैवाहिक जीवन आज का अच्छा ही दिख रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही, आगे बढ़ता हुआ दिख रहा है सब कुछ। एक दूसरे के साथ बातचीत करने का बहुत अच्छा दिन है। स्टूडेंट्स, आपके लिए थोड़ा सा नकारात्मक दिन है, दिन आपके हिसाब से नहीं जाएगा, धोखा भी मिल सकता है। सेहत के हिसाब से पेट के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका चौथा स्थान बली है, तो बता ही रहा दिन इमोशनल आपकी जो जर्नी है आज की बहुत अप एंड डाउन भरी रहेगी। आपके लिए उपाय है कि महादेव का ध्यान करते हुए ओम महादेवाय नमः मंत्र का 27 बार जाप करके महादेव को किसी भी मिष्ठान का भोग लगाना है। शुभ अंक है आपका सात, कलर है आपका सॉरी शुभ अंक है आपका पाँच, कलर है आपका ग्रीन, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। तुला लिब्रा, दिन आज का बहुत ही अच्छा दिख रहा है। जो साहस नहीं था आपके अंदर कि कुछ नया कदम लेना है या कुछ कार्य करने से मन घबरा रहा था, उस संदर्भ में आज का दिन बहुत अच्छा है। धन भी आता हुआ दिख रहा है, घर में भी कोई खुशियाँ आती हुई दिख रही हैं और ऐसा लग रहा है कि किसी चीज़ का वेट आपकी पूरी फैमिली कर रही थी, उस संबंध में आज कुछ अच्छा हो सकता है। पुरानी चीज़ों पर बिल्कुल मत जाइएगा और जजमेंटल बिल्कुल मत रहिएगा किसी के भी प्रति। जहाँ तक इन्वेस्टमेंट की बात है, आ, मत कीजिएगा, अच्छा दिन नहीं है। कुछ ना कुछ आज बहुत सकारात्मक आपके जीवन में हो सकता है। जहाँ तक करियर की बात है, अच्छा दिन है, चीज़ें आगे बढ़ती हुई दिख रही हैं, लेकिन जल्दबाजी से बचिएगा। बिजनेस, क्रोध बहुत रहेगा आपके अंदर, उसके कारण नकारात्मक कुछ हो सकता है। लव लाइफ, वाणी पर बहुत कंट्रोल रखिएगा, जितना कम बोलेंगे उतना अच्छा रहेगा। वैवाहिक जीवन, कुछ नया करना पड़ेगा, स्टेगनेशन आता हुआ दिख रहा है, थोड़ा सा कुछ नयापन लाइए अपने वैवाहिक जीवन में। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, थोड़ा सा रिस्क लेना पड़ेगा, यानी कि कुछ नया करना पड़ेगा। अगर आगे बढ़ना है आज के कट थ्रोट कॉम्पिटिशन में, कुछ अलग करना पड़ेगा आपको। सेहत के हिसाब से पेट के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका तीसरा भाव अत्यंत बली है, तो बता रहा है दिन अच्छा ही जाएगा, दिन आपके जीवन को आगे लेकर जाएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको शिव चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है चार, कल है ऑरेंज, भाग्य प्रतिशत है पचहत्तर प्रतिशत। स्कॉर्पियो वृश्चिक, थोड़ा अपने ऊपर विश्वास दिखाएंगे तो आज का दिन बहुत अच्छा जाएगा। किसी से झगड़िएगा मत, कुछ लोग जानबूझकर आपको तंग करेंगे, प्रोवोक करेंगे, आपसे कुछ ऐसा करवाना या कहलवाना चाहेंगे जो आपके ही विरुद्ध यूज़ हो पाए। इन चीज़ों से बचिएगा। गवर्नमेंट सेक्टर में है, अच्छा दिन रहेगा। गवर्नमेंट से कुछ कार्य अटक रहे हैं, सरकारी कार्य अटक रहे हैं, उनको पूरा करने का दिन है। आज अपनी इनसिक्योरिटीज़ को बहुत आराम से कंट्रोल कर पाएंगे। इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, इन्वेस्टमेंट के लिए अच्छा दिन है। थोड़ा सा अपने गुस्से पर तो कंट्रोल करना ही है, इसके साथ ही आपको अपनी भावनाओं पर भी कंट्रोल करना है। भावनाओं और शब्दों में आज समन्वय नहीं बैठेगा, सोचेंगे कुछ, भावनाएं कुछ और होंगी, शब्द कुछ और निकलेंगे, ये भी थोड़ा प्रॉब्लम दे सकता है। करियर के हिसाब से दिन ठीक है, एजुकेशन संबंधित फील्ड में है लाभ होगा। बिजनेस यहाँ पे भी दिन ठीक ही दिख रहा है, अगर लैंग्वेज संबंधित, एजुकेशन संबंधित कुछ बिजनेस है लाभ होगा। लव लाइफ थोड़ा सुनना शुरू कर दीजिए, बहुत अच्छा और बहुत काम आएगा आज आपके। वैवाहिक जीवन बहुत अच्छा दिन दिख रहा है, सकारात्मकता दिख रही है। स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स के लिए दिन अच्छा नहीं रहेगा, कुछ ऐसा होगा जो आपको बहुत अनकंफर्टेबल कर सकता है। सेहत के हिसाब से गले के रोग, सर्वाष्टक के हिसाब से आपका धन स्थान अत्यंत बली है, तो धन के संबंध में फिर भी कुछ अच्छा हो सकता है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको महामृत्युंजय मंत्र का 27 बार जाप करके महादेव को किसी भी फल का भोग लगाना है। शुभ अंक है 6, कलर है आपका ग्रीन, भाग्य प्रतिशत है 70%। धनु सेजिटेरियस, दिन अच्छा है, बहुत शुभता दिख रही है, ऑब्स्टेकल्स दूर होंगे, रुकावटें दूर होंगी, जो लोग तंग कर रहे थे उन पर आप कंट्रोल कर पाएंगे। और एक बैलेंस जिसकी कमी हो गई थी जीवन में, वो बैलेंस आज आता हुआ दिख रहा है। इमोशनल लाइफ हो, फाइनेंशियल प्रोफेशनल लाइफ हो, हर चीज़ कंट्रोल में रहेगी। कुछ डिले हो रहे थे वो भी दूर होंगे। इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं, इन्वेस्टमेंट की अच्छी अपॉर्चुनिटी भी आ सकती है। और सब कुछ आज एक लय में जाता हुआ दिख रहा है, रिदम में जाता हुआ दिख रहा है। दिन अच्छा है। करियर यहाँ पे भी दिन अच्छा है, लेकिन थोड़ा गुस्सा ज़्यादा रहेगा कार्य क्षेत्र में। बिजनेस अपने आप ही कुछ नेगेटिव सोचकर गलत कर लेंगे, अदरवाइज तो दिन अच्छा है। लव लाइफ सब कुछ अच्छा होते भी विश्वास की कमी कहीं ना कहीं उत्पन्न हो रही है। वैवाहिक जीवन थोड़ा सा शांत रहेगा अपनी तरफ से, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। स्टूडेंट्स थोड़ा रिस्पॉन्सिबिलिटी और अपने ऊपर लीजिए, थोड़े रिस्पॉन्सिबल बनेंगे, आगे चलकर बहुत काम आएगा। सेहत के हिसाब से पेट के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका प्रथम स्थान ही अत्यंत बली है, तो बता ही रहा कि दिन ओवरऑल बहुत अच्छा जाएगा। उपाय यह है कि आपको ओम नमः शिवाय का 27 बार जाप करके महादेव को किसी भी फल का भोग लगाना है। शुभ अंक है 2, कलर है येलो, भाग्य प्रतिशत 80%। कैप्रिकॉन मकर, ठीक ठाक सा दिन है, थोड़ा कुछ नया सीखने का प्रयास करेंगे अच्छा रहेगा। सेहत का ध्यान दीजिएगा, अनप्रैक्टिकल हो सकते हैं, उसके कारण कुछ नुकसान हो सकता है। धन के संबंध में कुछ अच्छा भी हो सकता है, और लेकिन खर्चा भी थोड़ा आपका आज बढ़ेगा। थोड़ा एंटरटेनमेंट पर भी ध्यान दीजिएगा, अपने जीवन में कुछ नया कीजिएगा। इन्वेस्टमेंट बिल्कुल नहीं करनी।
अपने इमोशंस को समझिए, ये सबसे महत्वपूर्ण है आपके लिए। कहीं ना कहीं अपने ही भावनाओं को नहीं समझ पा रहे। करियर के हिसाब से दिन अच्छा है, कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही। आगे बढ़ने का दिन है, ऑब्स्टिकल्स को दूर करने का दिन है। कम्युनिकेशन फील्ड में है, अच्छा दिन जाएगा। बिजनेस के हिसाब से भी दिन अच्छा है, एग्रीकल्चर जुड़ा से जुड़ा कुछ काम करते हैं, लाभ होगा। लव लाइफ, यहाँ पे शब्दों का चयन बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, बहुत महत्वपूर्ण तरीके से शब्दों का उपयोग कीजिएगा। वैवाहिक जीवन, जल्दबाजी के कारण गलती हो सकती है आपसे ही कुछ। स्टूडेंट्स, आप अनप्रैक्टिकल बहुत हो गए हैं, आप बहुत ही सारी चीज़ें सोच रहे हैं लेकिन प्रैक्टिकल लुकआउट आपका नहीं है, इस पर काम कीजिएगा। सेहत के हिसाब से आंखों के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका बारहवां स्थान बली है तो खर्चे बढ़ेंगे जैसा मैंने कहा था। आपके लिए उपाय यह है कि आपको शिव चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है वन, कलर है रेड, भाग्य प्रतिशत सत्तर प्रतिशत। कुंभ एक्वेरियस, शुभ दिन है। फिजिकल एनर्जी, मेंटल एनर्जी दोनों ही साथ देगी। काम बनेंगे जो बिगड़ रहे थे, क्लैरिटी रहेगी, बहुत सकारात्मक ऊर्जा दिख रही है, इंट्यूशन अच्छी रहेगी, चीज़ों को समझने की क्षमता बहुत अच्छी रहेगी। जहाँ तक इन्वेस्टमेंट की बात है, आ, कर सकते हैं इन्वेस्टमेंट के लिए भी कोई बुरा दिन नहीं है। कुछ बहुत अच्छा सीखने को आज मिल सकता है, कोई बहुत अच्छा ज्ञान आज आपको प्राप्त हो सकता है। अच्छा दिन है। करियर, अपनी इनसिक्योरिटीज़ पर काबू पाने का दिन है। और जल्दबाजी से बचिएगा, दिन ठीक ही है। कुछ ऐसा हो सकता है कि आपको कुछ अच्छा कार्य करने का मौका भी मिल सकता है कार्यक्षेत्र में। बिजनेस, लॉ से संबंधित कुछ बिजनेस है, आपका लाभ होगा। लव लाइफ, बहुत शुभ दिन दिख रहा है। नया रिलेशनशिप भी स्टार्ट हो सकता है। जो लोग रिलेशनशिप में है बहुत एंथुजियाज्म रहेगा, उत्साह रहेगा। वैवाहिक जीवन, जजमेंटल मत रहिएगा, अदरवाइज तो दिन अच्छा है। स्टूडेंट्स, दिन ठीक है लेकिन पैसों के पीछे बहुत भाग रहे हैं। अगर ऐसा हो रहा है कि साइड में पार्ट टाइम जॉब कर लो, यहाँ से पैसा कमा लो, वहाँ से पैसा कमा लो, इसका एक नेगेटिव इम्पैक्ट आपके स्टडीज़ पर पड़ता हुआ दिख रहा है। सेहत के हिसाब से गले के रोग और पेट के रोग, सर्वाष्टक में आपका लाभ स्थान बली है तो बता ही रहा है दिन अच्छा ही जाएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको शिव चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है चार, कलर है वाइट, भाग्य प्रतिशत है आपका पचहत्तर प्रतिशत। पाइसिस मीन, दिन आज का आपके लिए अच्छा ही दिख रहा है। बस एक ही चीज़ कहूँगा, अपॉर्चुनिटी कोई आती है उसका लाभ उठाइएगा। हाथ पे हाथ रखकर नहीं बैठना, डिले नहीं करना, ज़्यादा रिलैक्स भी नहीं रहना आज, क्योंकि ऐसा लग रहा है कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी आ सकती है जिसका यदि आपने लाभ उठाया तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। ज़्यादा चिंता मत कीजिएगा, दिन अच्छा है आज का। दिन को सरलता के साथ बिताइएगा। हैप्पीनेस, खुशियाँ, एंटरटेनमेंट, इन सब चीज़ों पर भी ध्यान दीजिएगा। जहाँ तक इन्वेस्टमेंट की बात है, यहाँ पे थोड़ा बचिएगा क्योंकि वहाँ पर अच्छा निर्णय नहीं ले पाएंगे। जैसे जैसे दिन बढ़ता जाएगा उत्सुकता बढ़ती जाएगी, थोड़ा धैर्य दिखाइएगा। जहाँ तक करियर की बात है, दिन यहाँ पर ठीक दिख रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही। हाँ, गुस्से के कारण आपके कुछ नुकसान आपका ही हो सकता है। बिजनेस, धैर्य रखिएगा, दिन अच्छा है, कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी जैसा मैंने कहा आ सकती है, लेकिन ज़्यादा उत्साह, अति उत्साह, ओवर एक्साइटमेंट ये तंग करेगा। लव लाइफ, आपसे यही कहूँगा कि समय दीजिएगा एक दूसरे को, समय नहीं व्यतीत कर रहे, क्वालिटी टाइम नहीं दे पा रहे एक दूसरे को। वैवाहिक जीवन, एक दूसरे को के बारे में और जानिएगा। ऐसा लग रहा है कि इतना एक दूसरे को फॉर ग्रांटेड ले लिया है कि बातचीत ही बंद हो गई। समय के साथ जो चेंजेस आ रहे हैं उनको जानिए। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन अच्छा है, आगे बढ़ने का दिन है। सेहत, पेट के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका दसवां स्थान अत्यंत बली है, तो दिन बहुत बिजी जाएगा लेकिन अच्छा दिन जाएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको शिव चालीसा का दो बार पाठ करके महादेव को खीर का भोग लगाना है या किसी भी मिष्ठान का भोग लगाना है। शुभ अंक है सात, कलर है येलो, भाग्य प्रतिशत है पचहत्तर प्रतिशत। तो ये था तेरह फरवरी का Rashifal. चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः।